अपर्णास रेसिपीज को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पर क्लिक करें और नए वीडियो के नूटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं मेरे किसी भी वीडियो पर feedback देने के लिए नीचे के वीडियो को scroll करें और add public comments में आपके valuable comments लिखतें नमस्ते दोस्तों मैं अपरणा अपरणास recipes में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके साथ share करूँगी बहुत ही quick और simple कच्चे आम के अचार की recipe ये खटा मिठा थोड़ा सा तीखा अचार बनाने में बस 5-6 मिनिट लगते हैं पर ये किसी भी खाने के साथ सव करो तो खाने का मज़ा ही बड़ा देता है आप इसे व्रत में भी खा सकते हो और सबसे अच्छी बात हम इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं यूज़ करेंगे तो चलिए इस हेल्दी और टेस्टी अचार को बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमने एक कच्चे आम को बारिक टुक्डो में काट कर लिया है ये करीबन 150 क्राम है अब हम इसमें डालेंगे साधरन एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर, स्वादा नुसाल नमक यहाँ पर यह हमने थोड़ा सा गूड घीस कर लिया है इसमें से साधरन एक पेड़ा चमच गूड हम इसमें डालेंगे और इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे लाल मिर्च पाउडर और गूड को आप आपके टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा कम जाता कर सकते हो तो यह सारी चीज़े अच्छे से मिक्स हो गई है आप देख सकते हो गूड भी इसमें अच्छे से पिगल गया है और ही अपना थोड़ा सा तीखा खटा मिठा जटपट आम का अचार रेडी है इसे आप तुरन भी यूज़ कर सकते हो पर बहुत बढ़िया रिजल्ट के लिए आप इसे दूसरे दिन से यूज़ करना स्टार्ट करें तो आप भी ये बिना तेल का चटपट आम का अचार ज़रूर ट्राइ करें और अगर आपको ये अच्छा लगे तो इस वीडियो पर लाइक करें फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ पर उसके लिए मेरे चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर करें